गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मेरे जितने भी दोस्त कमीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं जीके के कुछ क्वेश्चन लेके आया हूँ। जीके में स्पेशली GEOGRAPHY के, ठीक है। ये प्रश्न आपको HP TET, HP TGT commission और हिमाचल में जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। तो इसमें पहला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? The world's largest island is, इसमें ऑप्शन है A Greenland, B Iceland, C New Guinea और चौथा ऑप्शन है मेडागास्कर। तो इसमें आपका आंसर ठीक हो जाएगा ऑप्शन ए ग्रीनलैंड, ठीक है। ये है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप, ठीक है। अगर ऑप्शन में ग्रीनलैंड ना हुआ, ठीक है, अगर ऑप्शन में बाई चांस ग्रीनलैंड ना हुआ तब आपका आंसर आएगा न्यू गिनी, क्योंकि न्यू गिनी है विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, सदाबहार वन पाए जाते हैं। सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो जहाँ पे भी बारिश ज़्यादा होगी, ठीक है, जहाँ पे वर्ष भर बारिश होगी तो वहाँ पाए जाएंगे आपके सदाबहार वन, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन है, ए ऑप्शन है मानसून क्षेत्र, बी है विषुवतीय क्षेत्र, सी है रेगिस्तानी क्षेत्र, डी है भूमध्य सागरीय क्षेत्र, ठीक है। तो विषुवतीय क्षेत्र, विषुवतीय क्षेत्र यानी जैसे ये पृथ्वी है तो ये जीरो डिग्री है जो है अक्षांश, ठीक है, जीरो डिग्री अक्षांश, इसको बोलते हैं इक्वेटर रीजन या विषुवतीय क्षेत्र, ठीक है, ग्रेट सर्कल भी बोलते हैं इसे। तो यहाँ क्या होता है कि वर्ष भर सूर्य की किरणें क्या करती हैं, सीधी पड़ती हैं, तो इसके कारण यहाँ पे वर्ष भर बारिश होती है, ठीक है। तो जहाँ वर्ष भर बारिश होगी तो वहाँ क्या पाए जाएंगे, सदाबहार वन, ठीक है। मेरा तीसरा क्वेश्चन अगला है, पृथ्वी का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है। Largest ecosystem of earth is, option A biome, B hydrosphere, C lithosphere, चौथा बायोस्फीयर। तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रो मतलब पानी, ठीक है, वाटर से बना है हाइड्रो। तो जो वाटर है वो 71% है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा आर्द्र महाद्वीप है, ठीक है। The world's most humid continent is. अब कि पूछ रहे हैं कि कौन से महाद्वीप में, मतलब कौन सा महाद्वीप जो है सबसे ज़्यादा ह्यूमिड है। A Asia, B Europe, C उत्तरी अमेरिका, सी दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा दक्षिणी अमेरिका, ठीक है, साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका जो है वो वर्ल्ड्स मोस्ट ह्यूमिड कंटिनेंट है, विश्व का सबसे बड़ा आर्द्र महाद्वीप है, ठीक है।
पांचवा क्वेश्चन है अगला कि पश्चिमी और पूर्वी घाट कहाँ मिलते हैं? पश्चिमी और पूर्वी घाट कहाँ मिलते हैं? ठीक है, जैसे ये आपका दक्षिणी भारत है, नीचे ये वाला, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा इस साइड वाला पश्चिमी घाट, ये है आपका पूर्वी घाट, ठीक है। तो जहाँ पे ये दोनों मिलेंगे तो पूछ रहा है वहाँ पे कौन सी पहाड़ियाँ हैं, पश्चिमी और पूर्वी घाट कहाँ मिलते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए नीलगिरी पहाड़ियों पर, बी कॉर्डेमम पहाड़ियों पर, सी पालनी पहाड़ियों पर, डी अन्नामलाई पहाड़ियों पर, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा नीलगिरी पहाड़ियों पर, ठीक है। पश्चिमी और पूर्वी घाट कहाँ मिलते हैं? नीलगिरी पहाड़ियों पर, ठीक है। इसमें एक्स्ट्रा क्वेश्चन ये बन सकता है कि नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वो है आपकी डोडा बेटा, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन आता है कि भारत की सबसे दक्षिणी पहाड़ियाँ कौन सी हैं? तो सबसे दक्षिणी पहाड़ियाँ हैं कार्डेमम पहाड़ियाँ, ठीक है। इन्हें क्या बोलते हैं और? इलायची की पहाड़ियाँ या येलागिरी की पहाड़ियाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सिक्स्थ क्वेश्चन, लोकटक है एक, लोकटक इज आ, लोकटक क्या है? ठीक है, ऑप्शन ए घाटी, बी झील, सी नदी, डी पर्वत श्रेणी। तो लोकटक क्या है? लोकटक है एक झील है, ठीक है। कहाँ पे है ये? मणिपुर में, ठीक है। लोकटक है झील, ठीक है। इसमें एक तैरता हुआ द्वीप पाया जाता है जिसको बोलते हैं कैबुल लामजाओ, ठीक है। ये विश्व का एकमात्र तैरता हुआ द्वीप है, ठीक है। कौन सी नदी, कौन सी झील पे? लोकटक झील पे। अगला क्वेश्चन सातवां, कौन सी फसल जायद मौसम में उगाई जाती है? ठीक है, कौन सी फसल जायद मौसम में उगाई जाती है? ऑप्शन ए तरबूज, option B soybean, option C मक्का, ऑप्शन डी जूट, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा तरबूज। क्या आ जाएगा इसका आंसर? तरबूज। लोकटक क्या थी? एक झील थी। पश्चिमी और पूर्वी घाट कहाँ मिलते हैं? नीलगिरी की पहाड़ियों पर, ठीक है। आठवां क्वेश्चन है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? Option A Karnataka, option B Orissa, option C Assam, option D Jammu Kashmir. तो इसका आंसर आएगा कर्नाटक, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नागटिब्बा पर्वतमाला है, मतलब क्वेश्चन पूछ रहा है नागटिब्बा पर्वतमाला किस श्रृंखला का भाग है, ठीक है, कौन सी श्रेणी का भाग है? ऑप्शन ए लघु हिमालय, option B Shivalik, option C option C Aravalli, option D Sahyadri. तो इसका आंसर आपका आएगा लघु हिमालय, ठीक है। नागटिब्बा पर्वतमाला किसका भाग है? लघु हिमालय का, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी दक्षिणी टेबललैंड को उत्तरी भारत से विभाजित करती है? मतलब कि कौन सी, इन चारों में से कौन सी ऐसी नदी है जो उत्तरी भारत को दक्षिणी भारत से, दक्षिणी भारत से विभाजित करती है? ठीक है, Chambal, option B Krishna, option C Godavari, option D Narmada. तो इसका आंसर आ जाएगा आपका नर्मदा। ठीक है, डी ग्यारहवा क्वेश्चन। ठीक है, अगला क्वेश्चन, कौन सी मृदा चाय की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ठीक है, option A laterite, option B लाल मृदा, ऑप्शन सी काली मृदा, ऑप्शन डी जलोढ़ मृदा। तो इसमें आपका आंसर आएगा लेटराइट मृदा। ठीक है, चाय की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है लेटराइट मृदा। अब लेटराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? जहाँ पे उच्च ताप और उच्च वर्षा होगी, हाई टेम्परेचर, ठीक है, एंड हाई रेन, उच्च ताप एंड उच्च वर्षा। पिछली बार कमीशन में क्वेश्चन आया था कि लेटराइट मृदा कहाँ पाई जाती है, तब उसका आंसर था उच्च तापमान और उच्च वर्षा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, कौन सा राज्य ऊनी वस्त्रों का अग्रणी उत्पादक है? ठीक है, कौन सा राज्य ऊनी वस्त्रों का अग्रणी उत्पादक है? Option A Jammu Kashmir, option B Punjab, option C Rajasthan, option D Himachal Pradesh. तो इसमें आपका आंसर आएगा ऑप्शन सी राजस्थान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण एशिया का मुख्य आर्थिक कार्यकलाप है। ठीक है, दक्षिण एशिया, दक्षिण एशिया मतलब जैसे हम आते हैं इसमें इंडिया, ठीक है, इंडिया, मैक्सिमम इंडिया। ठीक है, दक्षिण एशिया का मुख्य आर्थिक कार्यकलाप क्या है? तो इसमें आपका आंसर, इंडिया वाले क्या करते हैं ज़्यादातर हम, उद्योग, कृषि, पशुपालन या खनन। तो इसका आंसर आएगा आपका कृषि। ठीक है, अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ का मैदान वैनगंगा घाटी से पृथक हुआ है। ठीक है, छत्तीसगढ़ का मैदान वैनगंगा घाटी से अलग हुआ है। तो इसका आंसर आपका, इसका ऑप्शन है खैरागढ़ के पठार से, बी मालवा के पठार से, सी दक्षिण के पठार से, डी छोटा नागपुर के पठार से। तो इसका आंसर आएगा खैरागढ़ के पठार से। ठीक है, आज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को जाना जाता है। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को जाना जाता है, कौन से नाम से जाना जाता है? ठीक है, option A Tsangpo, option B Dibang, option C Subansiri, option D Dhansiri. तो इसका आंसर आएगा आपका सांगपो। ठीक है, थैंक यू फ्रेंड्स।